Let's do question number 9th of exercise 5C, that is fraction, question number 9th is reduce each of the following fraction into its simplest form, हमें ये सारी fractions को simplest form में करना है, तो first part है 9 upon 15, first part is 9 upon 15, simplest form का मतलब होता है कि ऐसे number से divide करना उपर नीचे, पहली बात same number से divide करना है और जब तक वो same number से divide होते चले जाते हैं, कोई सा भी हो number लेकिन same हो, like पहले ये 3 से divide और हो, फिर 5 से divide और हो, फिर 6 से divide और हो, तो दोनों को उपर नीचे divide same number से करना, जितनी बार भी वो divide हो सके हैं, कि जब वो आगे divide नहीं हो सकते हैं, तब तक उनको काटते रहना, that is called simplest form, तो हमें ये देखें, ये दोनों number 3 के table में आते हैं, तो हमने क्या किया, 9 upon 15 को divide कर दिया, 3 से, दोनों उपर नीचे same number से divide होंगे, तो हमें पता है, 9 को 3 से divide करेंगे, तो 3 आएगा, 15 को 3 से divide करेंगे, तो 5 आएगा, आप देखें, 1 के इलावा कोई ऐसा number नहीं है, जिससे divide ह और 1 से divide करने का कोई फायदा नहीं है, same value आएगी, तो this is the answer, अब second part देखें, 48 upon 60, तो second part देखें, हमने लिखा 48 upon 60, काइदे में आप चाहें, तो direct 12 से divide कर सकते हैं, लेकिन देखें, मैं आपको बताने के लिए कि कितने भी number से divide कर सकते हैं, ये मुझे पता है, 6 से divide होता है, दोनों, उपर नीचे, तो मैंने लिखा 6 से divide हुआ, 48 और 60 भी हमारा 6 से divide हुआ, तो यह है 8 upon 10 आगया, अब 8 हमारा 2 से divide होता है, और 10 भी हमारा 2 से divide होता है, फिर से divide कर दिया, तो ये कितना है, 4 जा एंड 5 जा, अब 4 और 5 दोनों किसी number से divide नहीं होते हैं, तो 4 upon 5 is the simplest form answer, Let's do third part now, third part is 84 upon 98, third part आगया हमारा, 84 upon 98, अब देखिए, 84 on 98, मुझे दिमाग में नहीं आ रहा कि कौन से number से ये दोनों उपर नीचे डिवाइड होंगे, तो सबसे पहले मैंने 2 से divide किया, 2 से divide किया, सबसे अच्छा तरीका 2 से divide कर देती हूं, तो यह आया, 42 upon 2 4s are 8, 2 9s are 18, अब हमें यह पता है, यह दोनों 7 के टेबल में आते हैं, तो मैंने क्या किया, 7 से divide कर दिया, तो यह कितना आगया, 7 6s are 42, और 7 7s are 49, अब यह आगे डिवाइड नहीं होते, तो that's why this is the answer, let's do last part now, last part is 150 upon 60, fourth part is 150 upon 60, तो हमें पता है, 150 upon 60 के लिए, सबसे पहले 10 से divide कर दीजे, क्योंकि दोनों में 0 है, तो यह आगया, 15 upon 6, अब यह पता है, दोनों 3 से divide होते हैं, 15 भी आता है, और 6 भी आता है, तो यह कितना आगया, 5 upon 2 आगया, और आगे यह डिवाइड नहीं हो सकते, that's why this is the answer,